नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं आप सभी से पहले भी बताया था कि UPPCL को जो भी एग्ज़ाम कराना होता है, या आप कह सकते हैं कि जो भी एग्ज़ाम होते हैं UPPCL की तरफ से, तो वो क्या करता है, सबसे पहले UPPCL जो है अपने जो भी विभाग होते हैं उनके पास जो एक नोटिस जारी करता है। और ये नोटिस में वो क्या-क्या चीज़ें मेंशन करता है, क्या नोटिस में बताया जाता है, सारा कुछ मैं आपके सामने डिस्कस करने वाला हूँ। कुछ चीज़ें यहाँ पे हैं जो हम लोग यहाँ पे एक हाइड के रूप में कर सकते हैं, मतलब इसको हम प्राइवेसी के रूप में रख सकते हैं, तो जिससे कि मतलब आप कह सकते हैं कि ये थोड़ा सा दिखाना नहीं होता है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये आप देख सकते हैं UP state load dispatch centre, मतलब ये कह सकते हैं कि ये ट्रांसमिशन कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से, मतलब यूपी पावर जो भी है इसके तरफ से जो है विभाग को भेजा जाता है। जो भी इनका विभाग होता है, सब स्टेशन जो भी होते हैं जहाँ से बिजली आपको सप्लाई की जाती है, जहाँ से आपको मिलती है, वहाँ पे क्यों भेजा जाता है मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा। इसलिए कि इनको जहाँ जहाँ पे एग्जाम कराना होता है उन ज़िलों में ये नोटिस भेजा जाता है कि उस ज़िले में इतने बजे से लेकर इतने बजे तक जो है बिजली को नहीं काटना है, मतलब जो है बिजली कटौती नहीं की जाएगी, जिससे कि ऑनलाइन जो भी एग्ज़ाम हो या ऑफलाइन जो भी एग्ज़ाम हो वो क्या हो कि टाइम से एग्ज़ाम हो जाए, मतलब उसमें कोई बाधा ना आए। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो है आपके सामने मेंशन क्या किया गया है कि यहाँ पे जो है आपके सामने बताया गया 13 जून 2023 के अनुपालन में विद्युत सेवा आयोग द्वारा कंप्यूटर सहायक लेखाधिकारी एवं सहायक लेखाकार के पदों पर चयन हेतु आगरा, अलीगढ़, बरेली, झांसी, मेरठ, गाजियाबाद, कानपुर, लखनऊ, मुरादाबाद, मुजफ्फरनगर, प्रयागराज एवं वाराणसी नगरों को दिनांक 21, 22 व 23 जून 2023 तक प्रातः 7 बजे से शाम 7 बजे तक के मध्य निर्बाध कटौती मुक्त विद्युत आपूर्ति के अनुमति प्रदान की जाती है। तो कहने का मतलब ये है कि आपका जहाँ जहाँ पे एग्जाम कराना है, मतलब जो है UPPCL को सबसे पहले आपको ध्यान देना है आगरा, अलीगढ़, मेरठ से लेकर यहाँ पे जो है वाराणसी, प्रयागराज, इन सभी ज़िलों में बिजली नहीं कटेगी। किस डेट को नहीं कटेगी? 21, 22, 23 जून, मतलब ये 7 बजे से लेकर शाम 7 बजे तक इसके बीच में एक मिनट के लिए भी बिजली आपको नहीं काटना है, ये यहाँ पे बताया गया है। ठीक है, उसके बाद आगे देखिए नोटिस में क्या बोला गया है कि यहाँ पे केंद्रीय विद्युत नियामक आयोग यहाँ पे नई दिल्ली के वर्तमान आदेशों एवं ग्रिड सुरक्षा के परिप्रेक्ष्य तक के उपरोक्त आदेश सामान्य आवृत्ति की अवस्था में ही लागू होंगे। विद्युत कटौती का सर्वाधिकार प्रणाली नियंत्रण के अधीन सुरक्षित रहेगा।
तो कहने का मतलब यह है फ्रेंड कि मैं ये लेटर क्यों आपको दिखा रहा हूँ, क्यों मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले आपको ध्यान ये देना है कि इस लेटर की जिक्र मैं इसलिए कर रहा हूँ कि जब भी आयोग जो है जब पेपर कराता है तो वो नोटिस पहले ही जारी कर देता है। तो कहने मतलब ये कि आपको जो है जब भी आपका टी जी टू का पेपर होगा आपको पहले ही मालूम चल जाएगा कि आपका पेपर कब होगा, किस डेट को होगा और क्या किस ज़िले में होगा, सारा कुछ यहाँ पे जो है इन्होंने मेंशन किया है। ठीक है, तो इसी वजह से मैं आपको वीडियो में या इस लेटर को मैं आपके सामने जिक्र कर रहा हूँ कि आप लोग टेंशन लेने की बात नहीं है। जैसे ही आपका एग्जाम डेट का या फिर जो है बात की जाए तो ये लेटर आता है तो ज़रूर मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा। तो आप सभी से मैं यही कहना चाहूँगा अंत में कि अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी फ्रेंड आप लोग के लिए हमारे चैनल पे हैंड नोट्स तैयार किए गए हैं इलेक्ट्रीशियन के, आप लोग नीचे जाके Electrician Hand Notes डाउनलोड कर सकते हैं, अच्छे से सभी चीज़ों को वहाँ पे कवर कर सकते हैं कम टाइम में। बाकी चैनल सब्सक्राइब करें। So thanks watching and bye bye.